Hello friends, welcome to my choice kitchen. जैसे कि रक्षाबंधन आने वाला है तो मैंने सोचा आप लोगों से एक ऐसी मिठाई शेयर की जाए जो कि इंस्टेंट बन जाती है बिना किसी मावे के और बिना ही दूध के या फिर मिल्क पाउडर के। ये देखिए कितनी बढ़िया और टेम्पटिंग सी ये लग रही है। इसको आप बेसन की बर्फी या Mohan thar halwa जो भी कहना चाहें वो कह सकते हैं। बनाना बहुत ही आसान है, कम इंग्रेडिएंट के साथ। दो कप बेसन से आप एक किलो के आसपास ये बर्फी बना के तैयार कर सकते हैं। और टेक्सचर इसका देखिए कितना बढ़िया आया है, danedar टेक्सचर। और बनाना इसे बहुत ही आसान है, जो कि आप वीडियो में आगे देख ही लेंगे। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने थ्री फोर्थ कप घी डाला है, साथ ही डाला है दो कप बेसन। तो मेजरमेंट के लिए कोई कप या फिर कटोरी आप सेट कर लें ताकि आपकी जो बर्फी है फर्स्ट टाइम में ही बैटर बन के तैयार हो जाए। तो बस फ्लेम हम इसका मीडियम कर देंगे और कंटिन्यूसली हम इसे कुक करेंगे जब तक कि ये सुनहरे कलर की ना हो जाए। तो जैसे जैसे देखिए आप घी के साथ इसको मिक्स करेंगे, इसका टेक्सचर जो है हार्ड होता जाएगा। और ये देखिए, और जैसे जैसे ये भुनेगा इसका जो टेक्सचर है बिल्कुल चेंज होता रहेगा। और ये जो बर्फ़ी है बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होती है और इसको जितना आप भूनेंगे उतना ही इसका टेक्सचर चेंज होता रहेगा। और इसके अंदर मैं एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालूंगी जिससे जो इसका टेक्सचर है बिल्कुल दानेदार हो जाएगा। और मार्केट में जैसी Mohan thar halwa मिलता है या बेसन की बर्फ़ी मिलती है, बिल्कुल वही टेक्सचर इसका आपको मिलने वाला है। तो बस देखिए कंटिन्यूसली इस तरीके से हम इसको भूनते जाएंगे। आपने देखा होगा कि जब हमने इसको भूनना स्टार्ट किया था तो ये गाढ़ा हो गया था और अब इसने धीरे धीरे घी को छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। स्पैचुला पे भी देखिए आपको नज़र आ रहा होगा घी। तो बस इसी तरीके से मीडियम टू लो फ्लेम पे हम इसको कंटिन्यूसली कुक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए इसका जो टेक्सचर है अब लिक्विड ही हो गया है, जैसा कि हमने घी डाला था उस समय था। तो बस एक से दो मिनट और हम इसे भूनेंगे ताकि इसका जो हल्का सा कलर है वो चेंज हो जाए। आपने जब देखा होगा तो स्टार्टिंग में इसका कलर येलोइश था, अब हल्का सा ब्राउन शेड पे आ गया है और इसके अंदर देखिए एक फ्लफीपन भी आ गया है। तो अब इसके अंदर हम डालेंगे अपना सीक्रेट इंग्रेडिएंट जो कि है तीन से चार चम्मच घर की फ्रेश मलाई। तो ये डालने से आपकी जो बर्फ़ी है इसके अंदर एक बहुत ही बढ़िया दाना पड़ेगा जो कि आपकी बर्फ़ी को बहुत ही अच्छा टेक्सचर देगा। तो यहाँ पे जैसे ही आप इसके अंदर मलाई डालेंगे तो ये फ्लफ़ी फ्लफ़ी होने लगेगा, तो उसकी टेंशन ना लें, बस इसको कंटिन्यूसली चलाते रहें, नहीं तो जो आपकी बर्फ़ी है नीचे लग जाएगी और फिर उसका जो टेस्ट है बिल्कुल भी बढ़िया नहीं आएगा। तो इसको बस इसी तरीके से कंटिन्यूसली हमें चलाना है। तो ये देखिए अच्छे से मैं इसको मिक्स कर रही हूँ और जैसे जैसे हम इसको मिक्स कर रहे हैं इसका कलर भी चेंज हो रहा है और इसका टेक्सचर भी चेंज हो रहा है। तो बस इसी तरीके से हमें कंटिन्यूसली इसको करना है। तो ये देखिए कितना बढ़िया इसके अंदर दाना पड़ गया है।
और अब इसके अंदर हम एक और इंग्रेडिएंट डालेंगे जो कि है दूध। तो तीन से चार चम्मच दूध इसके अंदर मैं डालूंगी नॉर्मल टेम्परेचर पे, लेकिन जो दूध है थोड़ा थोड़ा करके हम इसके अंदर ऐड करेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा दूध करके डालिए चार से पाँच बार में आप, और इसको अच्छे से मिक्स करते जाइए। दूध डालने से जो इसका टेक्सचर है बिल्कुल फ्लफी होता जाएगा और दाना पड़ता जाएगा। तो ये देखिए पहले से इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो बस इसे कंटिन्यूसली हमें कुक करना है जब तक कि ये पैन को रिलीज ना कर दे। और दूध डालने के बाद ये थोड़ा सा लिक्विड ही हो जाएगा, तो जब तक हम इसे भूनेंगे तब तक कि ये पैन को छोड़ ना दे, नहीं तो जो हमारी बर्फी है अच्छे से सेट नहीं होगी। तो यहाँ पे तीन से चार बार करके मैं इसके अंदर दूध डाल रही हूँ और ये लास्ट बैच मैंने इसके अंदर डाल दिया है दूध का। और बस अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। और ये देखिए ये जो हमारा बैटर है लिक्विड ही हो गया है। हमें इसे तब तक भूनना है जब तक कि ये पैन को छोड़ ना दे। अभी आप देख रहे होंगे कि ये स्पैचुला पे चिपक रहा है और पैन पे भी लग रहा है। तो यहाँ पर देखिए अब इसने पैन को छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। अब इसका जो फ्लेम है हम बंद कर देंगे और इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो उससे पहले हम इसे थोड़ा ठंडा कर लेंगे ताकि जो ये बैटर है थोड़ा सा ठंडा हो जाए, नहीं तो क्या होगा कि बेसन जो है हमारा नीचे लग जाएगा। तो यहाँ पर जो मैं बर्फी बना रही हूँ ये ये बिना चाशनी के बना रही हूँ, तो उसके लिए आप चाशनी के लिए इसके अंदर कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। आप चाहें तो मिश्री को पीस कर डाल सकते हैं। यहाँ फ्लेवर के लिए मैंने इलायची का पाउडर डाल दिया है और इसको थोड़ा सा हेल्दी वर्जन देने के लिए मैंने इसके अंदर डाल दिया है एक कप खांड, जो देसी खांड होती है ना वही वाली। और बस खांड डालने के बाद अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। और जैसे जैसे हम इसको मिक्स करेंगे इसका जो टेक्सचर है जमने की फॉर्म पे आ जाएगा। और जब ये जमने की फॉर्म पे आ जाएगा तो हमें पता चल जाएगा। कैसे पता चलेगा मैं आपको दिखाती हूँ। आप इसमें से थोड़ा सा बैटर लीजिए और इसको हाथों पे रब करके देखिए। अगर तो इसकी गोली बन रही है और आपके हाथों पे ये नहीं चिपक रहा है, it means जो आपका बैटर है परफेक्ट बना है और इसके अंदर कोई भी दिक्कत नहीं है। तो ये देखिए जब मैंने इसको हाथों पे इस तरीके से रब किया तो परफेक्ट ये गोली बन रही है। तो अब इसको हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने प्लेट पे घी लगा के रखा था ऑलरेडी, तो उसमें इसको हम डाल देंगे और अच्छे से चारों तरफ से इवनली फैला देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको अच्छे से इवनली फैला दिया है। और जल्दी जल्दी थोड़ा सा प्रोसेस करिएगा, नहीं तो ये जम जाएगा जल्दी से। और थोड़े से ड्राई फ्रूट की कतरन मैंने इसके ऊपर लगा दी है, टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो चांदी का वर्क भी इस पे लगा सकते हैं। और इसको सेट होने के लिए छोड़ देंगे आधे से एक घंटे के लिए। और उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि इसका टेक्सचर जो है कैसा आया है।
तो यहाँ पर मैंने गार्निशिंग कर दी है और इसको सेट होने के लिए रख दिया था इसे एक घंटे के लिए। और एक घंटे बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि ये बर्फी जो है हमारी कितनी बढ़िया से सेट हो गई है। तो ये देखिए रेडी हो गई है हमारी बहुत ही टेस्टी और टेम्पटिंग सी बर्फी। और कट करने के मेथड से आपको पता चल ही रहा होगा कि कितनी बढ़िया बनके तैयार हुई है। तो बस रेडी है हमारी बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस सी बर्फी। रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। घर पे रहिए, स्वस्थ रहिए, अपनों के साथ रहिए और मेरी वीडियोस को एंजॉय करते रहिए। Thank you, thanks for watching.